Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो बहुत जल्द ही SSB lecturer exam का रिजल्ट आ जाने वाला है, तो आप सभी लोग तैयार रहिए सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन के लिए, क्योंकि देखिए सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन होने के तुरंत ही वो सब वाइवा वॉइस के लिए वो कॉल करेंगे। इसलिए आप लोगों का जो भी नेसेसरी डॉक्यूमेंट, सर्टिफिकेट वगैरह उस सभी चीज़ को तैयार रखिए। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो आप लोगों का अभी मेरिट लिस्ट आने वाला है वो कैरियर मार्क को ऐड करके आएगा कि नहीं आएगा। इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। अगर छोटा मोटा डाउट्स होगा तो ये वीडियो से आप लोगों का वो डाउट भी क्लियर हो जाएगा। तो वीडियो को वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो देखिए अभी जो मेरिट लिस्ट आने वाला है वो आप लोगों का इंक्लूडिंग कैरियर मार्क्स को लेके आएगा, ठीक है। तो कैरियर मार्क आप लोगों का कुछ 25 है। इस तरह से इसको अगर ब्रेक डाउन करेंगे 150 मार्क्स का आप लोगों का रिटर्न था, प्लस 25 मार्क्स आपका कैरियर एंड 25 मार्क्स आप लोगों का वाइवा वॉइस टेस्ट, सभी को मिला के 200 मार्क्स आप लोगों का एग्जाम था। तो अगर आप लोगों को लग रहा है कि मेरा एग्ज़ाम बहुत अच्छा हुआ है, रिटर्न एग्ज़ाम बहुत अच्छा हुआ है, क्योंकि आप लोग जानते हैं एग्ज़ाम ख़त्म होने के तुरंत एक घंटे के अंदर अंदर उन्होंने आंसर की को रिलीज़ कर दिया था। तो अभी जिस हिसाब से वो काम कर रहे हैं तो बहुत जल्दी आप लोगों का शायद इसी वीक में आ जाए मेरिट लिस्ट, रिजल्ट पब्लिश हो जाए। तो आप लोग सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन के साथ साथ वाइवा के लिए भी तैयारी कीजिए। अगर आप लोगों को लग रहा है कि आप लोगों का रिटर्न अच्छा गया है तो देखिए अभी आप लोगों का जो कैरियर मार्किंग है वो किस तरह से कैलकुलेट हुआ होगा, और ये जो आप लोग देख रहे हैं स्क्रीन पर ये आप लोगों का एडवर्टाइजमेंट का ही एक कटआउट है। तो देखिए प्रोसीजर ऑफ सिलेक्शन यहाँ पे दिया गया है। The selection shall be on the basis of written test, career and viva. Written test आपका 150, 150 और कैरियर आपका 25 एंड वाइवा भी आपका 25 मार्क्स का होगा। सो, ये सभी को मिला के फाइनल मेरिट लिस्ट बनाया जाएगा। तो career assessment 25 marks, total 25 marks, ये याद रखिए कि आपका मैक्सिमम 25 मार्क्स में से ही जो आपका कैरियर होगा दिया जाएगा, यानी कि अभी आपको मैक्सिमम 25 मार्क्स का दिया जाएगा। अगर आपके पास पीएचडी है तो आपका 25 मार्क्स फिक्स है, ठीक है, आपका 25 मार्क्स फिक्स है। तो अगर आप लोगों का रिटर्न अच्छा गया है तो आप उसके साथ साथ 25 मार्क्स को ऐड कर लीजिए, क्योंकि अभी जो मेरिट लिस्ट आने वाला है, मेरिट लिस्ट वो आपका कैरियर मार्क को जोड़ के ही आएगा, ठीक है। अगर आपके पास एमफिल या फिर नेट और जेआरएफ है तो आपको 10 मार्क्स ही मिलेगा, ठीक है। इस अगर आपके पास पीएचडी भी है और एमफिल भी है या फिर नेट, ये सभी के सभी है तो आपको 25 प्लस 10 ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि मैक्सिमम 25 है तो आपको आइदर 25 मिलेगा या फिर ये जो है आपका पास इन एमफिल जेआरएफ नेट में से कोई एक है या फिर सभी है तो आपको 10 मार्क्स मिलेगा। सभी के सभी नहीं मिल सकता, 25 प्लस 10 नहीं हो सकता। तो अभी जो कैरियर मार्क जोड़कर आप लोगों का फाइनल मेरिट लिस्ट बनाया जाएगा, उसके बाद आप लोगों का सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन होगा तुरंत ही, उसके बाद आप लोगों का वाइवा वॉइस टेस्ट होगा। तो देखिए यहाँ पे लिखा भी गया है, candidates possessing MPhil, PhD and NET in the subject concern shall be awarded maximum 25। तो आपके पास चाहे पीएचडी हो, प्लस नेट हो प्लस एमफिल हो, फिर भी आपको 25 भी मिलेगा। अगर आपके पास सिर्फ एमफिल है तो आपको 10 मिलेगा, अगर आपके पास नेट है सिर्फ तो भी 10 ही मिलेगा, अगर आपके पास जेआरएफ है तो भी 10 मिलेगा, या फिर आपके पास अगर एमफिल और नेट हो तो भी आपको 10 ही मिलेगा। लेकिन अगर आपके पास सिर्फ पीएचडी है तो 25 मिलेगा, और इनके साथ भी है तो भी 25, क्योंकि मैक्सिमम 25 है। सिमिलरली कैंडिडेट पोजेसिंग एमफिल और जेआरएफ और नेट और MPhil with NET will be awarded maximum 10 mark. तो अगर आपके पास एमफिल विथ नेट है तो भी आपको 10 मार्क्स ही मिलेंगे। तो ये था आप लोगों का कैरियर मार्किंग, मैक्सिमम 25 मार्क्स का ही रहेगा। और अभी जो आप लोगों का आएगा मेरिट लिस्ट, वो आप लोगों को कैरियर प्लस रिटर्न मार्क को मिला के आएगा। मान लीजिए अगर आपने रिटर्न में 90 स्कोर किया है और आपके पास एमफिल या फिर नेट है तो उसके साथ 10 ऐड कर लीजिएगा, आपका 100 मार्क्स हो जाएगा। तो अभी के लिए जो सिलेक्शन होगा वो आप लोगों के इन दोनों मार्क को मार्क को मिले के मिला के ही होगा। बाकी जो वाइवा है वो वाइवा आप लोगों का होने के बाद वो 25 में से स्कोर किया जाता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए ब्रेक डाउन किया गया है, कैरियर 25, रिटर्न एमसीक्यू टाइप का आपका है 150 मार्क्स एंड वाइवा आपका 25 मार्क्स। और नीचे आप लोगों का जो एग्जाम पैटर्न था, there shall be a written examination of two two hours, जो कि डेढ़ सौ मार्क के लिए था। तो आप लोगों का ये तो आपने एग्जाम दिया था, डेढ़ मार्क हर एक आंसर राइट आंसर के लिए और पॉइंट फाइव आप लोगों का रॉन्ग आंसर के लिए, ठीक है। सो ये था आप लोगों के लिए क्विक जो भी आपका डाउट्स था, कैंडिडेट्स के मन में बहुत सारा डाउट था। So thank you for watching this video. अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.